हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आपका भी लेकर आया न्यू job ki khabar. तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर देना। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके। चलिए recruitment के बारे में डिस्कस करते हैं। आईडीबीआई की तरफ से 2023 की Latest recruitment यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है, जिसमें जो आपका पोस्ट नेम की बात करें तो असिस्टेंट मैनेजर के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। डिटेल में डिस्कस करने वाले इस वीडियो में, तो लास्ट तक बने रहना जब भी आपके सभी क्वेश्चन एंड डाउट यहाँ आपके क्लियर होने वाले हैं। सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया किस तरीके से रहने वाला है और इसका अप्लाई करने का प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना जब भी आपके यहाँ सभी क्वेश्चन एंड डाउट यहाँ आपके क्लियर होने वाले हैं। टोटल वैकेंसी की बात करें यहाँ तो आपको 600 पोस्ट पे यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ आपको 244 वैकेंसी है, एससी के लिए 190 है, एसटी के लिए 17 वैकेंसी है, ओबीसी के लिए 89 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए 60 वैकेंसी है। यहाँ से आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी की वैकेंसी को भी आप इजीली रीड आउट कर सकते हैं। और जो यहाँ आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, अगर आपके पास ग्रेजुएट है तो आप इस recruitment के लिए इजीली अप्लाई कर सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर पोस्ट के लिए। बट इस recruitment के अंदर मिनिमम यहाँ आपको 2 ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ आपको मैंडेटरी है। अगर आपके पास 2 ईयर का एक्सपीरियंस है बैंकिंग में, फाइनेंशियल सर्विस में एंड इंश्योरेंस सेक्टर में, तो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम 21 ईयर यहाँ आपकी मिनिमम एज लिमिट रहने वाली है और मैक्सिमम यहाँ आपकी 30 ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट देखने को मिलने वाली है। और जो यहाँ आपकी टेंटेटिव डेट रहने वाली है ऑनलाइन टेस्ट की, वो यहाँ आपका अप्रैल 2023 में आपका जो भी ऑनलाइन टेस्ट है वो कंडक्ट होने वाला है। यहाँ से आप इंपॉर्टेंट डेट भी यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं कि जो भी आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो फरवरी 17 से यहाँ आपका फरवरी 28 तक यहाँ आपका जो भी एप्लीकेशन फीस के चार्जेस है और जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्टिंग है वो यहाँ उसकी स्टार्ट और लास्ट डेट देखने को मिलने वाली है। और जो यहाँ आपका टेंटेटिव डेट है वो अप्रैल 2023 में यहाँ आपका ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट होने वाला है। और जो यहाँ आपकी एज लिमिट रहने वाली है वो मैंने आपको स्टार्ट में डिस्कस कर दिया कि मिनिमम 21 है और मैक्सिमम यहाँ आपको 30 ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट देखने को मिलने वाली है। अगर आपके पास ग्रेजुएट है एनी डिसिप्लिन में तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं और यहाँ पर डिप्लोमा के कैंडिडेट एलिजिबल नहीं रहने वाले। एंड अगर आपको इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को रीड आउट करना है तो आप Telegram Page को ज्वाइन कर सकते हैं। आप Telegram Page को अगर ज्वाइन करते हैं तो जो वीडियो हम अपलोड नहीं करते उसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी हम Telegram Page पर प्रोवाइड करते रहते हैं। एंड अगर आप Telegram Page को ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर मैंने बैंकिंग से रिलेटेड एक और नोटिफिकेशन आपके लिए प्रोवाइड किया हो, जिसमें आईपीबीपी के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है 2023 की, और आईडीबीबी बैंक में भी आपको यहाँ स्पेशल कैडर के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो Telegram Page को ज्वाइन करके डिफरेंट नोटिफिकेशन को भी आप इजीली रीड आउट कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें यहाँ तो यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें आपका ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है एंड पर्सनल इंटरव्यू है, उसके बाद यहाँ आपका प्री recruitment मेडिकल टेस्ट की बेसिस पे आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। और जो यहाँ आपका ऑनलाइन टेस्ट का पैटर्न है वो भी आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं, जिसमें आपको टोटल 200 यहाँ आपको क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, जिसके लिए यहाँ आपको 200 मार्क का यहाँ आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। और जो यहाँ आपको टाइम प्रोवाइड होने वाला है वो 2 आवर्स का यहाँ आपको टाइम प्रोवाइड होने वाला है। आप यहाँ से रीड आउट भी कर सकते हैं कि जो यहाँ आपको क्वेश्चन देखने को मिलने वाले वो logical reasoning, data analytic, interpretation, English language, quantitative aptitude, general economy, banking awareness, computer और IT के यहाँ आपको क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं।
डिटेल में नोटिफिकेशन के लिए आप Telegram Page को ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है, अगर आप इस recruitment के लिए अगर आप एलिजिबल है तो आप Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली रीड आउट कर सकते हैं। रिलैक्सेशन की बात करें तो जो भी candidate S C S T category में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको फाइव ईयर का रिलैक्सेशन है। ओबीसी एनसीएल के लिए यहाँ आपको थ्री ईयर का रिलैक्सेशन है। एंड जो कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको टेन ईयर का रिलैक्सेशन भी देखने को मिलने वाला है। अप्लाई करने की प्रोसेस की बात करें तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसको डायरेक्ट अप्लाई करने की लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है, अगर आप एलिजिबल है तो आप एक बार Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली रीड आउट भी कर सकते हैं। और जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्टिंग डेट की बात करें तो सेवनटीन फरवरी से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट की बात करें तो ट्वेंटी एट फरवरी इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसको डायरेक्ट अप्लाई करने का लिंक प्रोवाइड हो जाएगा। आप वहां से जाकर डायरेक्टली इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप इजीली फिलअप भी कर सकेंगे। एंड जो है आपको एप्लीकेशन फीस के चार्जेस की बात करें तो जो कैंडिडेट जनरल कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको one thousand rupees application fees के चार्जेस पे करना है। और जो बैकवर्ड क्लासेस में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको two hundred rupees application fees के चार्जेस पे करना है। मतलब जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ आपको one thousand rupees application fees के चार्जेस है और जो बैकवर्ड क्लासेस में उनके लिए यहाँ आपको two hundred rupees application fees के चार्जेस पे करना है। और जो यहाँ आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम पे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो भी आप नोटिफिकेशन से रीड आउट कर सकते हैं। इसमें कंप्लीट डिटेल में डिस्कस है, जो भी यहाँ इंपॉर्टेंट है वही मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। एंड अगर आपको इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन चाहिए तो आप Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली रीड आउट भी कर सकेंगे। एंड अगर आपको इसी तरीके से लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट या बैंकिंग से रिलेटेड या इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी सबसे पहले देखना है तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके।